नमस्कार दोस्तों, study with Gyan Prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की तारीख है 27 जून। आइए डिस्कस करते हैं आज के Daily Current Affairs. तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में नशा निरोधक दिवस मनाया गया था, यानी कि अभी हाल ही में world day against drug abuse 2021 कब मनाया गया? तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इसका सही आंसर है 26 जून। क्या है? 26 जून। तो इसकी थीम याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, थीम कई बार पूछी जाती है। तो इस साल के विश्व नशा निरोधक दिवस 2021 की थीम क्या है? Share drug facts to save lives, यानी कि लोगों को ड्रग्स से होने वाले नुकसानों और उसकी सच्चाई बताएं और दूसरों की ज़िंदगी बचाने में मदद करें। देखिए UNODC, याद रखना इसको, UNODC यह संयुक्त राष्ट्र की एक शाखा है जो नशीली और अवैध दवाओं की तस्करी से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय अपराध के खिलाफ अभियान चलाती है। ठीक है, और ये भी याद रखना कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 7 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी को घोषणा की थी कि 26 जून को हर साल विश्व नशा निरोधक दिवस के रूप में मनाया जाएगा। कब? 26 जून को। तो आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। देखिए हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, तो ये जो इसको फेट कहते हैं, ठीक है, FATF, तो अभी FATF की जो बैठक हुई थी उसमें पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही रखे जाने का फैसला किया गया है। तो क्वेश्चन यहाँ पर क्या है कि FATF का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको। और इसका जो मुख्यालय मिलेगा वो आपको कहाँ पर मिलेगा? तो ये मिलेगा आपको कहाँ पर? देखिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी है, यानी कि पेरिस में। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको बता दें यहाँ पर कि फेट की जो स्थापना हुई थी, FATF की जो स्थापना हुई थी वो 1989 में हुई थी और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन हैं? ये हैं मार्कस प्लेयर। और financial action task force money laundering और आतंकी फंडिंग पर निगरानी रखने वाली एक वैश्विक संस्था है। बताना चाहेंगे कि पाकिस्तान बीते 3 साल से इसकी ग्रे लिस्ट में बना हुआ है, जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में पैसे का इस्तेमाल आतंकियों के फंडिंग के लिए किया जाता है। किसी देश के ग्रे लिस्ट में शामिल होने से उसके विदेशी निवेश के प्रभाव पर प्रभाव पड़ता है, इससे उस देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचना लाजमी है। और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में कब डाला गया था? जून 2018 में। देखिए पेरिस में अभी हाल ही में FATF का वर्चुअल सत्र 21 जून से शुरू हुआ था और इसका समापन कब हुआ? 25 जून को। और इसी सत्र के दौरान ये फैसला लिया गया कि पाकिस्तान नकारात्मक सूची में बना रहेगा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस मनाया गया, तो यहाँ पर बताना है आपको कि अभी हाल ही में the day of seafarer ये कब मनाया गया था? तो दोस्तों ये अभी हाल ही मनाया गया था 25 जून को, यानी कि ऑप्शन बी आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो थीम याद रखना, इसकी थीम लगाई गई थी seafarers at the core of shipping's future, ये थीम है। थीम जैसा कि मैं बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है।
तो अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस एक वार्षिक और अंतर्राष्ट्रीय घटना दिवस है जो 25 जून को दुनिया भर में मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, जिसको आप क्या कहते हो, आईएमओ, यानी कि इंटरनेशनल मारीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसका जो है आयोजन किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन यानी कि इंटरनेशनल मारीटाइम ऑर्गेनाइजेशन आईएमओ संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है जो शिपिंग, सुरक्षा और जहाज़ों द्वारा समुद्री प्रदूषण की रोकथाम को विनियमित करने के लिए जिम्मेदार संस्था है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 17 मार्च 1948 में। और इसका जो मुख्यालय है वो मिलेगा आपको लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। और इसका जो मूल संगठन है वो संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद, जिसको आप इकोसॉक कहते हो, ये उसी के अंतर्गत आता है। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन होगा कि विट विटलिगो दिवस ये कब मनाया जाता है, यानी कि जो वर्ल्ड विटलिगो दिवस है, विश्व विटलिगो दिवस, ये अभी हाल ही में मनाया गया था, तो कब मनाया गया था? तो दोस्तों याद रखना विटलिगो दिवस जो होता है ये प्रतिवर्ष कब होता है? 25 जून को। और विटलिगो क्या होता है? यह देखिए एक ऐसी बीमारी है जो रंगहीनता, यानी कि जो आपकी चमड़ी होती है, जो मेलानिन होता है, उसको ये धीरे धीरे उसकी जो सक्रियता है उसको कम कर देती है। यह त्वचा विकार से संबंधित एक रोग है और इसमें त्वचा क्या होती है, धीरे धीरे रंगहीनता की ओर बढ़ती जाती है। और यह दिवस जो है सबसे पहली बार कब मनाया गया था? 2011 में, ठीक है, याद रखना इसको। अगला क्वेश्चन लेते हैं। प्रसिद्ध कंप्यूटर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के निर्माता जॉन मैकफी ने किस देश की जेल में आत्महत्या कर ली है? तो दोस्तों ये बहुत ही विडंबना की बात है कि एक बहुत ही शानदार वैज्ञानिक थे जिन्होंने मैकफी नामक एक एंटीवायरस बनाया था और उन्हें जो है मतलब उन्होंने एक देश की जेल में आत्महत्या कर ली है। तो ये देश है देखिए स्पेन, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। स्पेन में उन्होंने आत्महत्या की है। क्यों की है? देखिए मूल रूप से कर चोरी के आरोप में इन्हें अक्टूबर 2020 में बंदी बनाया गया था और अब इनके प्रत्यर्पण की बात चल रही थी। यूएसए में इनका प्रत्यर्पण होना था और अगर यूएसए को प्रत्यर्पण कर दिया जाता तो यूएसए के जो रूल्स हैं उसके अनुसार इन पर फिर से मुकदमा दर्ज होता और ये माना जा रहा था कि लगभग 30 वर्ष तक की सज़ा इनको हो सकती थी। फिलहाल इनकी जो उम्र थी वो 75 वर्ष थी और स्थितियाँ कुछ ऐसी बिगड़ी कि इन्होंने आत्महत्या कर ली है। तो ये जो है स्पेन में इन्होंने स्पेन जेल में आत्महत्या कर ली है और इन पर जो है कर चोरी का आरोप लगा था। अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल यानी कि एसीआई का रोल ऑफ एक्सीलेंस सम्मान किस हवाई अड्डे ने जीता है? तो which airport has recently won the Airport Council International यानी कि ACI's roll of excellence award. तो ये कौन सा एयरपोर्ट है? ये है Cochin international airport. Option A इसका बिल्कुल करेक्ट है। तो आपको बता दें कि कोचिन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने हवाई अड्डे की सेवा गुणवत्ता के लिए एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल का जो डायरेक्टर जनरल्स का रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड है उसको प्राप्त किया है। तो एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। आपको बता दें कि एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल हवाई अड्डा संचालकों का एक वैश्विक निकाय है जिसने हवाई अड्डों के लिए रोल ऑफ एक्सीलेंस सम्मान की स्थापना की है। यह सम्मान उन हवाई अड्डों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने यात्रियों की राय में लगातार उत्कृष्ट सेवाएं प्रदान की हैं। कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने पिछले 10 वर्षों में 5 वर्षों के लिए कई पुरस्कार जीतकर लगातार ग्राहक सेवा में उत्कृष्टता को प्रदान किया है और यह दुनिया भर के 6 हवाई अड्डों में से एक है जिसे 2021 में सम्मान प्राप्त होगा। आइए बात करते हैं एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के बारे में। तो इसे ACI के नाम से भी जाना जाता है। ACI विश्व के हवाई अड्डा प्राधिकरणों को वैश्विक व्यापार का प्रतिनिधि है और यह वर्ष 1991 में स्थापित किया गया था। यह सरकारों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ हवाई अड्डे के हितों का प्रतिनिधित्व करता है, हवाई अड्डों के लिए मानकों और अनुशंसित प्रथाओं को विकसित करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन होगा कि 2022 में नौसेना में भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत को शामिल किया गया है, उसका नाम क्या है? इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर। ये 2022 में भारतीय नौसेना में शामिल होगा, तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है देखिए ऑप्शन बी, जी हाँ, INS विक्रांत इसका नाम होगा। तो आपको बता दें कि INS विक्रांत भारतीय नौसेना का आधार स्तंभ साबित हो सकता है। इस पर जो होगा वो एंटी सबमरीन हेलीकॉप्टर, स्वदेशी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, कोमो हेलीकॉप्टर और मिग 29 के फाइटर जेट्स तैयार रहेंगे। अच्छा, वर्तमान में जो नौसेना अध्यक्ष हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है एडमिरल करमबीर सिंह, ये याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं। देखिए 25 जून 2021 को राष्ट्रीय आपातकाल के 46 वर्ष पूरे हुए। देश ने अब तक कितनी बार आपातकाल का सामना किया है? How many times has the country faced emergency so far? तो फ्रेंड्स अगर आपको लगता है सिर्फ एक बार, तो एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि तीन बार अब तक जो है भारत में इमरजेंसी जो है लग चुकी है। कब कब लगी थी? तो आपको बता दें कि पहली बार अक्टूबर 1962 से जनवरी 1968 तक, वही समय था जब चीन ने 1962 में अरुणाचल प्रदेश के नेफा में हमला किया था। और दूसरी बार कब लगा था? जब पाकिस्तान और भारत के बीच में अनबन चल रही थी, दिसंबर 1971 में। और तीसरी बार कब हुआ था? जून 1975 से मार्च 1977 तक आंतरिक अशांति के आधार पर। और तब पीएम कौन था? पीएम थी इंदिरा गांधी। तो देखो यहाँ पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपातकाल का उपबंध है? तो याद रखना अनुच्छेद 352 के अंतर्गत राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी का उपबंध किया गया है। राष्ट्रपति शासन अगर कहीं पर लगाया जाता है किसी राज्य में तो वो अनुच्छेद तीन छप्पन के अंतर्गत लगता है, ये भी याद रखना। और जो वित्तीय आपातकाल है, हालांकि देश में अभी तक कभी भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, तो वित्तीय आपातकाल जो होता है ये अनुच्छेद 360 के अंतर्गत लगाया जा सकता है, ठीक है। मतलब जैसे इस समय आप देख रहे हो ना, जो स्थितियां हो रही हैं उसमें यही चल रहा है कि पैसा जो है वो प्रोड्यूस कम हो रहा है और खर्च अधिक हो रहा है। तो ऐसी स्थिति अगर लंबे समय तक बनी रहे और हम अपने जो मतलब जीडीपी जो हमारी है अगर बहुत अधिक निगेटिव जाने लगेगी तो तब हमें वित्तीय आपातकाल लगाना पड़ सकता है। फिलहाल अभी ऐसी कोई स्थिति नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा देश नौवें एशियाई मंत्री स्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन यानी कि A M E R nine की मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स ये देश है हमारा प्यारा भारत, यानी कि ऑप्शन बी, ठीक है, याद रखना इसको। तो भारत अगले साल नौवीं एशियाई मंत्री स्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन का आयोजन करेगा। यह घोषणा अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा फोरम ने की है। भारत सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? तो ये हैं धर्मेंद्र प्रधान, ये भी याद रखना आप। अगला क्वेश्चन होगा कि टाटा मोटर्स, टाटा पावर्स ने किस राज्य में देश का सबसे बड़ा सोलर कारपोरेट लगाया है? सबसे बड़ा सोलर कारपोरेट तो दोस्तों ये लगाया गया है पुणे में, जो कि कहाँ पर है? पुणे है महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। और देखो याद रखना कि इस कारपोरेट की वजह से सात हजार टन कार्बन उत्सर्जन में कमी आएगी, मतलब सालाना, और यह लगभग तीस हजार वर्ग किलोमीटर में विस्तारित रहेगा। तो दोस्तों ये हो गए थे कुछ प्रश्न, जबकि कुछ प्रश्न अभी शेष हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में विश्व ड्रग रिपोर्ट 2021 किसने जारी किया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। Who has recently release the world drug report 2021? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र मादक पदार्थ और अपराध कार्यालय ने अभी हाल ही में विश्व ड्रग रिपोर्ट 2021 जारी किया है। इसमें एक फैक्ट काफ़ी चौंकाता है और वो क्या है? देखिए, रिपोर्ट के मुताबिक विश्व के कुछ हिस्सों में पिछले कुछ दशकों में भांग, जिसको आप कहते हैं कैनेबिस, की जो प्रबलता है वो चार गुना हो गई है, यानी कि भांग लोग बहुत ज़्यादा खा रहे हैं। और वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2021 के अनुसार 2020 में दुनिया भर में लगभग 275 मिलियन लोगों ने ड्रग्स का उपयोग किया है। तो ये संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। और UN office on drugs and crime का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये मिलेगा आपको वियना में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बारी है क्विज नंबर 26 की। तो देखिए क्वेश्चन क्या था कि हब्बा खातून नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए ये इस किताब को लिखा गया है काजल सूरी के द्वारा। और हब्बा खातून का संबंध जो है वो जम्मू कश्मीर से है और ये एक जानी मानी कवि थी। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के मुख्य अभियोजक कौन बने हैं, मतलब चीफ प्रोसिक्यूटर?
मुख्य वकील कह सकते हो आप, तो ये बने हैं ब्रिटेन के प्रोसिक्यूटर करीम खान जी। मूडीज इन्वेस्टर्स का मुख्यालय आपको मिलेगा न्यूयॉर्क में, और वर्तमान में मूडीज इन्वेस्टर्स का के जो सीईओ हैं उनका नाम है रेमंड डब्ल्यू मैकडैनियल जूनियर, ये भी याद रखना। और चौथा क्वेश्चन क्या था कि विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, तो सही आंसर था इसका 22 मार्च 2021 की थीम याद रख लेना, एग्जाम में पूछी जा सकती है, वैल्यूइंग वाटर, ठीक है, हालांकि मैंने इसको पढ़ाया है। और दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगा दिया था, तो ये था फिरोज तुगलक, ठीक है। और फ्रेंड्स अब क्वेश्चन है एक आप सबके लिए, बताइए कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस ये भी हाल ही मनाया गया था, कब मनाया गया था, इसकी थीम भी बताइएगा आप लोग, ठीक है। और दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, और चलते चलते बस इतना ही कहना चाहूँगा कि वीडियो अगर आपको पसंद आता है तब आप इसे लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर कर दिया करो, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूला करो। तो हम शीघ्र ही मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।